जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल stride classes में स्वागत है। हम लोग Bihar Police Driver का लगातार इंटरव्यू की तैयारी करवा रहे हैं और प्रत्येक दिन आपको वीडियो दिया जा रहा है। तो ये साइन और सिंबल्स, जहाँ से 20 नंबर्स का आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा इंटरव्यू में, तो ये पूरा master video बना रहे हैं जिसमें पूरा जितना सिंबल्स है, साइन है, उस सारा चीज़ को इसमें कवर किया गया है। तो जितना साइन और symbol है सबको कवर किया गया है और इससे बाहर एक भी आने वाला नहीं है। तो आप इसे अंत से तक ज़रूर देखें और अगर इसका pdf पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल जाके ज्वाइन करिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो ये master video होगा और इसमें जितना सारा साइन सिंबल्स है वो सब का सब मिलेगा। ये टोटल आपको 20 नंबर आने वाला है इस वीडियो से। मैंने सोचा कि एक master video बना के मैं डालूं, तो ये जितना सारा symbol है और साइन सबको इसमें इंक्लूड किया गया है, तो इससे बाहर एक भी पूछने वाला नहीं है। तो आइए इसको हम शुरुआत करते हैं, ठीक है। देखिए हम लोग पहला देखेंगे कि आदेशात्मक सड़क चिन्ह, जिसको हम मैंडेटरी या रेगुलेटरी साइन कहते हैं, ठीक है, जिसको अनिवार्य चिन्ह कहा जाता है, आदेश देता है, उसको हम बताए थे कि जो व्यक्ति अगर इस रूल को क्या करता है, इस रूल को अनदेखा करेगा तो उस पर कानूनी आधार पर दंडित किया जाएगा और इसमें फाइन आपको भरना होगा, ठीक है। तो इसका जो होगा ये सर्कल में होगा इस टाइप से, और इसका शेप गोल होगा, ठीक है, गोल होगा, इसका कलर होगा वो रेड होगा, और जो इसमें दर्शाया रहेगा सिग्नल वो ब्लैक होगा। क्या होगा? ब्लैक होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ को हम मैं डीपली से क्लास 2 में दर्शाया है, तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं फटाफट से, जल्दी जल्दी हम लोग करेंगे। देखिए ये सारा चीज़ जो है से आपको क्या दर्शा रहा है, ये सभी आदेशात्मक चिन्ह है, ठीक है। आदेश देगा कि आपको इस काम को करना ही है। तो चलिए एक एक करके हम लोग बढ़े चलेंगे। देखिए ये आपको कह रहा है क्या, ये स्टॉप है। जब भी ऐसा चिन्ह आपको मिले तो ये रुकने के लिए कहता है आप रुक जाइए, ठीक है। देखिए दूसरा कहता है अभी जब भी ऐसा मिलेगा, चाहे इसमें लिखा रहेगा गिव वे, ठीक है, तो रास्ता दीजिए, आप रास्ता मांग रहा है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ जाएंगे। देखिए ये कहता है प्रवेश निषेध है, यानी इधर नो एंट्री है, इधर जाना मना है।
अगला देखिए, अगला कहता है कि आने वाला यातायात को प्राथमिकता दिया गया है। आने वाला जो है इधर से जो आ रहा है इसको प्राथमिकता दिया गया है, इसको रोक दिया गया है, ठीक है, ये आपको दर्शा रहा है symbol. आगे बढ़ जाते हैं। देखिए अगला है, कहता है कि सभी मोटर वाहन आना मना है। यहाँ ये अगर symbol मिलता है तो यहाँ पे जितने सारे गाड़ी है सबको आना मना है, तो ऐसे जगह भीड़ भाड़ वाले जगह पे किया जाता है। आगे हम लोग बढ़ जाते हैं। देखिए ट्रकों का आना मना है, यहाँ ट्रक लगल है, यहाँ क्रॉसिंग कल है, तो यहाँ कहता है कि ट्रक को आना माना है, जिसका फिगर देगा कट कुट कल रहेगा तो उसको आना माना है। जैसे इसको देखिए यहाँ कहता है कि बैलगाड़ी और हाथ ठेला को आना मना है, बैलगाड़ी वहाँ ठेला दे रखा है तो ये बैलगाड़ी वहाँ ठेला यहाँ पे जाना माना है। आगे हम लोग बढ़ जाते हैं। देखिए बैलगाड़ी के आना माना है, खाली बैलगाड़ी दिया तो बैलगाड़ी के आना माना है, साइकिल देगा साइकिल के आना माना है, गाय देगा गाय के आना माना है। माने जो फिगर आपको देगा, देखिए टांगा आना माना है, ठीक है, तो जो भी आपको देगा वो कट अगर किया है तो समझिए कि यहाँ जाना माना है। देखिए हाथ ठेला वाला आना माना है, ठीक है। हम लोग इस रिवीजन के तौर पे इसको कर रहे हैं और डीपली तो मैं वीडियो बना के दे ही दिया हूँ। देखिए यहाँ कह रहा है कि साइकिल है क्रॉस है तो साइकिल आना माना है, ठीक है। आगे बढ़ जाएंगे। देखिए यहाँ पैदल है, पैदल यात्रियों के आना माना है, पैदल यात्री यहाँ नहीं जा सकता है, कोई दुर्घटना हो सकता है, बीच सड़क होगा तो, ठीक है। तो जब भी आपको कट मिलेगा तो का वहाँ आना माना है, जो चीज़ का फिगर दिया है उसमें। अब देखिए ये अगर इस टाइप के फिगर रहेगा तो इधर कह रहा है यानी कि दाएं मुड़ना इधर का है मना है, ठीक है। अगर आपको फिगर इस टाइप के दे तो बाएं मुड़ना मना है, ठीक है। आगे अगर आपको ऐसे दे तो आगे जाना मना है, क्लियर। देखिए दूसरा है बाएं मुड़ना मना है, यानी इधर जो जाएगा उसका माना कह रहा है, ऐसा फिगर देगा तो। अब देखिए यहाँ पे यू टर्न कह रहा है, यू टर्न लेना माना है, माने कि आगे से यहाँ यू टर्न नहीं ले सकते हैं, ठीक है, तो आना मना है। अब देखिए यहाँ आपको ये जो दर्शा रहा है ये ओवरटेकिंग का दर्शा रहा है, न कि यहाँ पे जो है से गाड़ी आना माना है, ठीक है। गाड़ी आना माना रहेगा तो बीच में फिगर देगा वो कट करेगा, लेकिन यहाँ पे दोनों साइड से गाड़ी दिया है, यानी कि ओवरटेकिंग है, ये आगे निकलना जिसको कहा जाता है, लहरिया कट मार के जो निकलता है ना इसे, तो ये कहता है कि यहाँ पे ओवरटेकिंग करना मना है, दुर्घटना हो सकता है। आगे देखिए बढ़ जाते हैं। देखिए यहाँ पे हॉर्न का फिगर दिया है तो हॉर्न बजाना मना है, हॉर्न यहाँ पे यहाँ पे नहीं बजा सकते हैं। हो सकता है यहाँ पे स्कूल हो, हो सकता है हॉस्पिटल हो, कुछ कारणवश यहाँ पे हॉर्न नहीं बजाना तो नहीं बजाना है। अब देखिए ये जो आपको दर्शाता है, जब आपको इस टाइप में देगा इधर से तो ये समझिए कि चौड़ाई सीमा के दर्शा रहा है कि यहाँ दो ही मीटर चौड़ा है, ठीक है। ये रोड जो है से कितना दो ही मीटर चौड़ा है, तो ये जो है से आपको चौड़ाई के दर्शाता है। और जब यही ऊपर से नीचे की ओर रहेगा तो ये आपको ऊंचाई के दर्शाएगा। क्या? ऊंचाई के दर्शाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे फिगर है थ्री पॉइंट फाइव मीटर, ये क्या है? ये ऊंचाई को दर्शा रहा है। तो ये चौड़ाई को जब इधर से रहेगा तो, और जब ऊपर नीचे रहेगा तो क्या होगा? ऊंचाई को, ठीक है। देखिए अगला बढ़ जाते हैं। देखिए ये जो दिया है ये लंबाई दिया है, लंबाई सीमा, ठीक है, कि यहाँ से जो है से ये दस मीटर का ये चौड़ा है, ये भले लंबाई है इसका, इस गाड़ी का, ठीक है। तो ये जो है से आपका लंबाई सीमा दर्शा रहा है। और रोड का जब ऊंचाई सीमा देगा तो क्या होगा? इस टाइप से होगा, ठीक है, और इस टाइप से चौड़ाई का होगा, क्लियर। और जब गाड़ी बना के दिया है तो ये समझिए लंबाई सीमा दर्शा रहा है गाड़ी का। अब देखिए यहाँ पे देता है फाइव टी, फाइव टी के मतलब होता है टन। फाइव टन यहाँ पे कहता है कि जो यहाँ पे रोड बनाया गया है फाइव टन से ज़्यादा नहीं ले जा सकते। अगर ले जाते हैं तो कोई दुर्घटना हो सकता है। हो सकता है कि पुल बना हो, और पुल बना हो तो वहाँ पर अगर फाइव टन से ज़्यादा ले जाते हैं तो पुल धंस सकता है, गिर सकता है, तो आपका दुर्घटना हो सकता है। तो कहा जाता है जब भी अगर ऐसा मिले तो आप समझ जाइए कि भार सीमा को दर्शा रहा है कि वहाँ पाँच टन से ज़्यादा नहीं पार करेगा, ठीक है। और जब आपको ऐसा फिगर मिले, ठीक है, तो ये समझिए कि आपको धुरी दर्शा रहा है, गाड़ी का ही वजह दिखाता है कि गाड़ी पर कितना लोड करके हम ले जा सकते हैं, इसका धुरी के भार कितना है सहने की क्षमता। कोई भी हम गाड़ी जैसे निकालते हैं तो उसमें रहता है ना कि इतना केजी तक इसमें जा सकता है, तो वही में दस किलो आगे चाहे पीछे हम ले जा सकते हैं। तो देखिए तो यहाँ चार टन लिखा है, टी के मतलब कुछ है कि चार टन से अगर इस पर ज़्यादा लोड करते हैं तो गाड़ी के धूर जैसे टूट सकता है। धूर जो है सो सहने की क्षमता कितना है, चार टन है। तो चार टन जो है से यहाँ से ज़्यादा अगर ले जाएंगे तो दुर्घटना हो सकता है। हो सकता है कि अभी हम ला दिए पाँच टन, आगे गए हुचका हुचकी मिला, नीचे ऊपर हो के क्या हुआ, धूरा पर भारी पड़ेगा, जितना लोड होता है सब धूरे पर भार पड़ेगा। तो जब धूरा पर भार पड़ेगा तो हो सकता है टूट सकता है, तो दुर्घटना आपको तय है। ये चलते इसको देख के चलेंगे और समझते चलेंगे, ठीक है। तो ये धूर के भार को दिखाता है कि आपको गाड़ी का इतना वजन ले जा सकता है। ये देखिए जब भी ऐसा मिलेगा, यहाँ चालीस रहे, पचास रहे, दस रहे, बीस रहे, नब्बे रहे, अस्सी रहे, उसे कोई दिक्कत नहीं है। ये आपको दर्शाता क्या है कि गति सीमा को दर्शाता है, ठीक है। क्या दर्शाता है? गति सीमा को दर्शाता है कि कितना स्पीड से हम इस रोड पे चला सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये आपको इस टाइप से अगर मिलेगा तो कहेगा कि गाड़ी खड़ा करना मना है। क्या? गाड़ी खड़ा करना मना है, यानी कि यहाँ पे पार्किंग नहीं है, नो पार्किंग है, यहाँ पे कोई भी गाड़ी खड़ा नहीं कर सकता है जब एक क्रॉस रहेगा और ब्लू रहेगा तब। जब ब्लू रहेगा और दो क्रॉस रहेगा ये, तो समझिए कि नो पार्किंग भी है यहाँ पे, ठीक है, पार्किंग भी नो है और गाड़ी रोकना और गाड़ी खड़ा करना, यानी कि नो पार्किंग और नो स्टॉपिंग, ठीक है। ना स्टॉप कर सकते हैं यहाँ पे और ना स्टैंड कर सकते हैं, यानी कि ना तो आप रोक सकते हैं, ठीक है, और ना यहाँ पे खड़ा कर सकते हैं। ये कहता है जब ऐसा फिगर रहेगा तब। क्लियर। आगे बढ़ जाते हैं। देखिए ये अगर आपको फिगर, फिगर मिलेगा तो ये कहता क्या है कि रोक समाप्ति चिन्ह, यानी रिट्रैक्शन एंड हो गया, यानी जो रोधक क्षमता जिसको कहा जाता है, जो रोकता है, यह चिन्ह द्वारा दर्शाता है कि रोकी ही बिंदु के पार वैध नहीं है, लेकिन ड्राइवर को आत्मसंतुष्ट नहीं होना चाहिए और दुर्घटनाओं से बचने के लिए सुरक्षा के सभी उपाय को अपनाना चाहिए। ये कहता क्या है कि सड़क पर दर्शाई गई कोई भी रोक या समाप्त होती है, ये दर्शाता है कि इसके आगे जो है से आप नहीं जा सकते हैं, यहाँ पे जो है से आगे दुर्घटना हो सकता है, कुछ काम होते हो या रोड खराब हो चाहे कुछ भी, यानी प्रतिबंधित चिन्ह लगा रहा है, रोक रहा है आपको, तो इसको मान के आपको ड्राइवर को चलना ही चाहिए, दुर्घटना से बचना है तब। देखिए अब हम देखेंगे कंपलसरी, कंपलसरी साइन जो हम बताए थे, तो कंपलसरी एकदम अनिवार्य है, ये चीज़ को करना ही करना है। देखिए तो इसको भी हम लोग एक एक करके देखेंगे। देखिए ये कहता क्या है कि बाएं मुड़ना अनिवार्य है, बाएं मुड़ना अनिवार्य है। इधर से जब रहेगा तो बाएं मुड़ना अनिवार्य है, इधर रहेगा तो दाएं मुड़ना अनिवार्य है, ऊपर जाएगा तो आगे जाना अनिवार्य है। तो ये आपको symbol दर्शा रहा है कि आगे जाना, ये जैसे बाएं जाना एकदम अनिवार्य है, जाना ही जाना है, दाएं भी जाना है तो जाना ही है, इधर जाना है तो जाना है, यू टर्न लेना है तो लेना ही है, ठीक है, बाएं यू टर्न दाएं यू टर्न लेना है तो आपको लेना ही होगा, ये अनिवार्य। देखिए ये आगे जाने के लिए बता रहा है। ये देखिए आपको कहता क्या है कि आगे चलकर दाएं मुड़ना अनिवार्य है, आगे थोड़ा सुन जाएंगे और दाएं मुड़ना आपको अनिवार्य है। इसी प्रकार से आगे देखिए कहता क्या है कि आगे चलना और दाएं मुड़ना अनिवार्य है, आगे थोड़ा सुन चलिए फिर दाएं मुड़िए, दोनों फिगर यही दिशा है। आगे देखिए कहता है कि आगे चलिए और बाएं मुड़ना अनिवार्य है। ये देखिए कहता है का, इसको समझिएगा, बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं और कोई भी आपको नहीं बता पाएगा। तो देखिए बाएं रहकर चलना क्या है, अनिवार्य है। देखिए ये कहता है, कोई कह देता है कि बाएं चलना अनिवार्य है, नहीं, ये बाएं हो जाइए और बाएं साइड ही अपना लगातार जैसे जहाँ जा रहे हैं चलते रहिए, से दर्शाते हैं कि बाएं में रहकर आप चलिए, ठीक है। ये देखिए कहता है कि साइकिल यहाँ पे लाना अनिवार्य है, ठीक है, साइकिल मार्ग है, यहाँ पे साइकिल ही चलेगा। तो ये जब भी ऐसा मिलेगा कोई भी गाड़ी, और अगर इस टाइप से आपको मिलता है ब्लू तो समझिए कि ये अनिवार्य कह रहा है कि यहाँ यही चीज़ ऐसे चलेगा, इसका मार्ग है। देखिए यहाँ पे हॉर्न के दिया है तो हॉर्न बजाना अनिवार्य है, ठीक है। यहाँ देखिए तीस दिया है तो यहाँ न्यूनतम तीस के गति चलना अनिवार्य है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे आगे, देखिए सचेतनात्मक चिन्ह क्या सचेत करता है आपको कि आपको ये चेतावनी देता है कि आप ऐसा करिए, अगर नहीं करते हैं आप तो घटना घट सकती है, दुर्घटना हो सकता है। और इसमें फाइन वगैरह कुछ नहीं लगेगा आपको, फाइन कुछ नहीं लगेगा आपको। आपको सुरक्षा करना है, ये सुरक्षात्मक चिन्ह है। अगर इसको पालन नहीं करते हैं तो खुद अपने आप को समझिए तो गड्ढा में ले जा रहे हैं, खुद को भुक्तभोगी हो रहे हैं, ठीक है। तो इसको मानना और ना मानना आपका है। अगर आप मानते हैं तो सुरक्षित यात्रा कर सकते हैं, इसमें सरकार की कोई जवाबदेही नहीं है, सरकार पे इस पे कोई एक्शन नहीं लेगा, ठीक है। आपको बताया है, इस पे फाइन वगैरह कुछ नहीं है, तो आप अच्छे से चलेंगे तो आप ही को ज़्यादा बेटर है। तो ठीक है, देखिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और इसका देखिए शेप जो होगा वो त्रिभुज के आकार में होगा, ठीक है, त्रिभुज के आकार में रहेगा। और इसका कलर भी जो होगा क्या होगा, लाल होगा, देख रहे हैं ये लाल होगा। और इसका अंदर जो होगा वो क्या होगा, ब्लैक होगा, ठीक है। तो आप समझिए ये त्रिभुज के आकार के रहेगा शेप में, इसका कलर क्या रहेगा, रेड रहेगा, और अंदर जो रहेगा से क्या रहेगा, ब्लैक रहेगा। तो इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। ये कहता है कि दाहिने मोड़ है, कहता है कि आगे जा का है दाहिने मोड़ है, यहाँ पे आप दाहिने लीजिए। हो सकता है कह रहा है दाहिने मोड़ने के लिए आगे रोड ना हो, अगर यहाँ से मुड़ते हैं तो ये सीधे अगर आप जाएंगे तो कहाँ जाएंगे, गड्ढे में जाएंगे, चाहे पुल वगैरह होगा तो नीचे जाइएगा तो दुर्घटना होगा ना। तो इसमें फाइन वाइन नहीं लगेगा आपको, लेकिन अपनी सुरक्षा से आप नहीं बच सकते हैं अगर इसको पालन नहीं करते हैं तब। देखिए ये कहता है कि बाएं मुड़ना है, ये बाएं मुड़ने का संकेत दे रहा है कि आपको बाएं मुड़ना है। ये देखिए कहता क्या है, दाहिना घुमावदार मोड़ है। देखिए हम इसके पहले जो कंपलसरी जो सीखे थे वो एकदम अनिवार्य था, वहाँ पे मुड़ना ही मुड़ना है, अगर नहीं मुड़ते आप तो फाइन देना ही होगा, ठीक है। लेकिन ये जो दर्शाता है इसमें फाइन नहीं देना, आपको मर्जी है मुड़िए चाहे नहीं मुड़िए, नहीं मुड़िएगा तो गड्ढा में जाइएगा, मुड़िएगा तो अपना अच्छा से रास्ता तय करेंगे, यात्रा सफल अच्छा होगा, ठीक है। देखिए कहता है कि दाहिना घुमावदार है, आगे से जैसे यू टर्न है आप यहाँ से यू टर्न ले सकते हैं अपने लाइन से दूसरे को लाइन में जाने के लिए, इसे कहता है दाहिने घुमावदार है, ये बाएं घुमावदार है, समझ रहे हैं। अब देखिए ये कहता है, इसको समझिएगा, दाहिने मुड़कर फिर आगे चलना, दाहिने हम मुड़े और फिर आगे निकल गए, दाहिने मुड़े और फिर आगे निकल गए। इसी प्रकार से आपको देगा कि बाएं मुड़े और फिर आगे निकल गए, ठीक है।
तो इसको ध्यान में रखेंगे। देखिए बाएं मुड़ के फिर आगे निकल गया, ठीक है, बाएं मुड़ा और फिर आगे निकल गया। तो ये दाहिने मोड़ और बाएं मुड़ कर आगे निकलने का चिन्ह है। आगे देखेंगे, देखिए ये खड़ी चढ़ाई है, यहाँ जो है क्या है, खड़ा चढ़ाने, पहाड़ी क्षेत्र है जो वहाँ खड़ी चढ़ाने, तो यहाँ सावधानी पूर्वक गाड़ी चढ़ाना चाहिए, क्लच और ब्रेक को संभाल कर रखना चाहिए और धीरे धीरे करके यहाँ चढ़ाना चाहिए, नहीं तो दुर्घटना घट सकती है। देखिए यहाँ पे उतराव, उतराव के समय भी ब्रेक और क्लच पे कंट्रोल करके अपना चढ़ना चाहिए। तो कहता है कि सीधे ढलान है, पहाड़ी क्षेत्र है, इधर चढ़ान होगा इधर ढलान होगा, तो ये ढलान को दर्शाता है। देखिए ये कहता है क्या कि आगे रास्ता संकरा है, यानी कि इधर से हम लोग गए तो चौड़ा रास्ता था, अब आगे जाके ये पतला हो गया है। से कहता है संकरा का मतलब क्या होगा कि आगे रास्ता जो है सो पतला है, ठीक है, इधर चौड़ा था, इधर का हो गया है पतला हो गया है। तो आप सावधानी होकर गाड़ी को यहाँ से मोड़ के ले जाएं, न कि इसी रास्ता पे जाएंगे। अगर इस रास्ता पे जाते हैं तो दुर्घटना घट सकता है। देखिए ये कहता है कि इधर जो है से पतला रोड से हम लोग जा रहे थे, अब यहाँ से चौड़ा रोड हो गया है, यहाँ से पतला रोड से जा रहे थे, अब यहाँ चौड़ा रोड हो गया है, तो आप यहाँ से इस टर्म ले सकते हैं। अगर सीधे जाएंगे तो इधर से गाड़ी हो सकता है आता होगा, तो आपको एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो ये सब चीज़ों को जैसे ध्यान में रख के ही ड्राइविंग करना चाहिए। आगे रास्ता चौड़ा है। देखिए ये कहता है क्या कि संकरा पुल है, क्या है, संकरा पुल है। आप इधर से आ रहे थे तो चौड़ा रोड से आ रहे थे, इधर से भी हम आ रहे थे तो रोड चौड़ा था, लेकिन यहाँ जो पुल बनाया गया है संकरा है, यानी कि पतला है पुल, ठीक है, क्या है, पुल जो है से पतला है, तो आप इसे सावधानी पूर्वक यहाँ पे पार करें, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। देखिए इसको देखिएगा, ये कहता है कि फिसलन भरी सड़क है। फिसलन भरी के मतलब का यहाँ पे चिकना सड़क हो सकता है, तेल वह गिरा हो उस प्रकार के चिकना हो, पानी का जमा हो उस प्रकार के चिकना हो, यानी फिसलने के डर होता है। इस ये जो रास्ता है क्या है, फिसलने के डर है, यहाँ पे चक्का जैसे घिस सकता है, तो आप क्लच ब्रेक का कंट्रोल करके ही चलिए। जब भी ऐसा अगर फिगर मिलता है तो समझिए कि फिसलन भारी सड़क है, ठीक है। अब देखिए इसको देखिएगा, ई बिखरी बजरी, यहाँ कहता है क्या कि आप यहाँ पे जो है से धूल कण और गिटा गिटी जो होता है यहाँ पे पड़ा हुआ है। आप अगर स्पीड में गाड़ी ले जाते हैं तो हो सकता है यहाँ से उड़ के आपको भी लग सकता है या कोई दूसरों को भी लग सकता है, तो सावधानी पूर्वक आप यहाँ से चलाइए। यहाँ पे क्या है, बिखरी बजरी है, यानी कि यहाँ बिखरा हुआ है ढेर सारा बजरा, उसको कहीं छोटा छोटा ढेला हो, कुछ भी हो सकता है, तो ये वो आपको दर्शा रहा है।
आगे देखिए, यहाँ कहता है क्या कि साइकिल क्रॉसिंग है। जब ऐसा फिगर दे आपको त्रिभुज के आकार में, साइकिल दे, बस दे, ट्रेन दे, जो भी दे, तो समझ जाइए कि उस चीज़ का ये क्रॉसिंग है। अगर रेलवे यहाँ देगा तो समझिए कि रेलवे फाटक है, बस पार कर रहा है तो बस फाटक है, आदमी जा रहा है तो आदमी के फाटक है, अगर यहाँ पे जानवर है तो जानवर के फाटक है। तो ये समझिए कि साइकिल क्रॉसिंग है, यानी कि क्रॉसिंग इसको समझिए और जो भी रहेगा उसको इसमें ऐड कर दीजिए। जैसे cycle crossing, car crossing, train crossing, जानवर क्रॉसिंग होता है ना, आदमी क्रॉसिंग। तो इस प्रकार से आपको जब भी मिलेगा तो समझ जाइए कि जो फिगर दिया है और ये त्रिभुज के शेप में है तो समझिए कि वही क्रॉसिंग है। देखिए यहाँ पैदल क्रॉसिंग दिया है, उसी प्रकार आगे स्कूल है अगर दर्शा रहा है, देखिए त्रिभुज के आकार में है और छोटे बच्चा लोग को दर्शाया गया है, तो समझ जाइए कि क्या है आपको ये आगे स्कूल है, सावधानी पूर्वक यहाँ पे पार करना है। देखिए ये आपको ट्रैफिक सिग्नल होता है। ट्रैफिक सिग्नल तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है रेड, एक होता है हर येलो और एक होता है ग्रीन। हरा के काम है कि आपका सिग्नल हो चुका है, आप चलते रहिए, आप जा सकते हैं, ठीक है। ई पीला का मतलब होता है कि धीरे धीरे आगे बढ़िए, क्या धीरे धीरे आगे बढ़िए। ई रेड के मतलब है कि रुकिए। तो यही तीन सिग्नल का प्रयोग हमारे यातायात में किया जाता है। तो इसको कह सकते क्या कहते हैं, ट्रैफिक सिग्नल इसको कहा जाता है। ट्रैफिक सिग्नल यानी कि हम सिग्नल को दे के ट्रैफिक पे चलेंगे, रोड पे चलेंगे। अगर रेड है तो आप रुकिए वहाँ, अगर येलो है तो धीरे धीरे आप चलिए, अगर ग्रीन है तो आप जाते रह सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या क्या है कि इस प्रकार के हैं और यहाँ पे कहता है, यहाँ कैटल यानी पशु डाल दिया, तो समझिए कि यहाँ पे आपको क्रॉसिंग जो है वो पशु हो सकता है, यहाँ पार करता हो पशु से दर्शा रहा है कि पशु है, ठीक है। यहाँ पे आप सावधानी पूर्वक जाइए, कोई भी पशु आ सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में दुर्घटना हो सकता है, हो सकता है कि आप स्पीड में जा रहे हैं, इधर से पार करेगा, जंगली एरिया है वहाँ पर ही पशु हमेशा पार करता हो, तो वहाँ पे इस चीज़ को लगा दिया जाता है symbol को। अगर वहाँ पे आप इसको नहीं देखें और पार करें, हो सकता है कि आप गए उछा छलांग मार दे, छलांग मारेगा तो क्या होगा, एक्सीडेंट होने की संभावना हंड्रेड परसेंट है। तो जब एक्सीडेंट होने के हंड्रेड परसेंट संभावना है तो समझ जाइए कि जो फिगर दिया है और यहाँ पे तो समझिए कि क्या है, यहाँ पे पशु पार करता है, आप यहाँ से स्लो होके चले। देखिए ये अगर जब मिलेगा आपको फिगर, जब भी त्रिभुज में मिलेगा इसमें कोई भी symbol दे तो समझिए कि वहाँ पे वो चीज़ है। ये कहता है कि आगे नौका है, यानी आगे रोड नहीं है, नौका पार करिएगा तब उसके आगे फिर रोड हो सकता है यहाँ पे पुल हो, पुल ना हो, पुल की व्यवस्था ना हो, यहाँ पे नदी नहर जो भी हो और इसमें नौका ही साधन हो, तो यहाँ उतर के आपको नौका पार होके इस साइड जाइएगा, उसके बाद फिर बस से आप ट्रेवल कर सकते हैं और ट्रेन से कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे जगह होते हैं जहाँ पे पुल वगैरह नहीं होता है, वहाँ नौका ही साधन होता है। तो जब भी ऐसा मिले तो समझिए कि आगे रास्ता नहीं है और आगे नौका की व्यवस्था, यहाँ पे नौका चलता है, ठीक है। आगे देखिए बढ़ जाते हैं। देखिए ये जब भी त्रिभुज में है और इस टाइप के मिलेगा तो समझिए कि यहाँ पत्थर लुढ़कने वाली संभावना है। जो पहाड़ी क्षेत्र है, यहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र में ज़्यादा मिलेगा आपको कि रोड काट के बनाया जाता है, तो वहाँ पर देखिएगा अगर ऊपर से गिरने की संभावना रहता है ना टुकड़ा उकड़ा, तो वहाँ पे लगा दिया जाता है कि पत्थर लुढ़कने की संभावना है, आप यहाँ सुरक्षित से वाहन लेकर आगे बढ़िए, ठीक है। देखिए ये कहता है क्या कि अगर जब भी ऐसा मिले, ठीक है, तो समझिए कि गड्ढा को दर्शाता है, गड्ढा को दर्शाता है कि गहराई है यहाँ पे, यहाँ खतरनाक जगह है, आप यहाँ सावधानी पूर्वक आगे बढ़िए। पहाड़ी इलाके में ज़्यादा इस चीज़ को देखने को मिलेगा, कहीं कहीं पूरा खाई होता है, कहीं कहीं चढ़ान होता है। तो जब भी ऐसा आपको मिले तो समझ जाइए कि ये जैसे क्या है, यह गहराई को दर्शाता है, खतरनाक गहराई है। देखिए आगे हम लोग बढ़ जाते हैं। ये कहता है कि उभरा या उबर खाबड़ सड़क। देखिए जब भी ऐसा मिले त्रिभुज में और इसमें अगर इस टाइप से दिले है ऐसे ऐसे, तो समझ जाइए कि उबड़ खाबड़ वाला रास्ता है, यहाँ पे धीरे होके चले। उबड़ खाबड़ होकर रहा है, हो सकता है धूड़े टूट जाए, वजन ज़्यादा हो और कुछ हो सकता है, चक्का फेंक दे, तो ये सब सारी दुर्घटना हो सकता है। तो इसको देख के हम लोग चलेंगे। कहता है कि आगे उबड़ खाबड़ रास्ता है। देखिए ये आगे कहता है क्या है, आगे अवरोध है, ठीक है, आगे क्या है, अवरोध है। मैंने यहाँ पे कहा जाता है कि समझिए कि आप सड़क पथ पे अगर हम जा रहे हैं तो जो वसूली केंद्र होता है या जांच चौकी होता है तो उससे होकर गुजरने पड़ता है, तो ऐसे स्थान में अवरोध देखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे अवरोध है, यहाँ आपको रुकिए के जाना है, ठीक है, रुकिए के जाना है आगे, तो यहाँ पे उसको रुकना ही होगा और इस चीज़ को आपको पालन करना है। यानी कि आगे अवरोध को दर्शा रहा है, यानी आगे ही हो सकता है यहाँ जांच केंद्र बैठा हो, चाहे थी चेकिंग हो, ठीक है, चाहे वसूली केंद्र होता है, ठीक है, तो ये हो सकता है आप इसको देख के आगे बढ़ेंगे, आगे अवरोध है, इस चीज़ को दर्शाता है। देखिए अब ये जो है ये बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि बीच में कटिंग है तो क्या है, बीच में पुल वगैरह तो नहीं है कटिंग, तो ऐसा नहीं है। इसमें जो कहा जाता है कि मध्य में जो है बीच में वो पट्टी दिया रहता है, मध्य पट्टी में अंतर, मध्य पट्टी में अंतर दर्शाता है, यानी कि दो सड़क को डिवाइड करने का काम करता है, बांटने का काम करता है। और यह गैप जो दर्शाता है, इस कहता है कि यहाँ से आप यू टर्न लेके आगे इस रोड में आ सकते हैं, यही चीज़ को दर्शाता है। जैसे इस सड़क है, जैसे हाईवे सड़क देखे होंगे एन एच टू, तो इस साइड से एक साइड से रास्ता बनता है, एक साइड से इधर से बनता है, बाएं से इधर जाइए, दाएं से इधर आइए। और ये बीच में का है डिवाइडर बनाया गया है। और कहीं कहीं बीच बीच में देखे होंगे कि इस साइड से इस साइड पार होने के लिए आपको छोड़ दिया जाता है गैप बीच में। तो ये कहता है कि यहाँ से यू टर्न लेके हम इस रोड में आ सकते हैं और इस रोड में आ सकते हैं। तो जब भी आपको ये नज़र आए तो समझिए कि गैप को दर्शा रहा है दो सड़क के, या इसको दो सड़क को डिवाइड कर रहा है। ठीक है, आगे बढ़ जाएंगे हम लोग। देखिए ये आपको जब भी symbol मिलेगा इस त्रिभुज में, यहाँ कटिंग अगर दिया है तो समझ जाइए कि चौराहा है। क्या है? चौराहा है। ठीक है, क्या समझेंगे, ये चौराहा है। अगर इसके अंदर इस टाइप के मिले तो समझिए कि गोलंबर है, चौराहे है, चौराहे पर गोलंबर है, टर्म ले सकते हैं आप। ठीक है, देखिए इसमें कहता है कि बाईं ओर पार्श्व सड़क है। बाईं ओर क्या है कि पार्श्व सड़क है, यानी कि ई रोड जाके पतला सड़क इधर से निकला है, तो अगर जाना है इस साइड तो आप लेफ्ट ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, लेफ्ट हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे साइड में सड़क है, समझ जाइए, तो इसका हम प्रयोग अगर करना है तो कर सकते हैं। अब उसी प्रकार दाहिने ओर कहता है कि पार्श्व सड़क है, दाहिने साइड सड़क गया, ये बाएं साइड था, ये दाएं साइड था। अब यहाँ देखिएगा कि ई वाई वाई सड़क संगम है, इधर से भी सड़क, इधर से भी सड़क और इधर से भी सड़क आया है। तो यहाँ से आप दो रास्ता मिलेगा, इधर से जा रहे हैं तो एक इधर मिलेगा, एक इधर मिलेगा, तो ये वाई संगम इसको कहा जाता है। तो आप इसे जिस तरफ जाना है उसका प्रयोग करिए। देखिए ये वाई वाई सड़क संगम है, ये भी तीन टर्म है, तो इसको भी वही है। आगे देखिए कहता है ये टी टर्म है, टी यानी कि तिराहा, तिराहा यानी कि तीन दने से सड़क आया, एक इधर से, एक इधर से और एक इधर से, यानी तीन तरफ से इसमें सड़क आया है, तो इसी को कहा जाता है तिहारा कहा जाता है, टी इंटरसेक्शन कहा जाता है, यानी तीन भागों में बांटने का काम करता है। ये देखिए कहता है कि ये विषम सड़क संगम है। विषम, विषम सड़क संगम के मतलब का होगा कि हम इस जो रोड से जा रहे हैं उसमें आपको सबसे पहले आपको बाएं मिलेगा, फिर आगे थोड़ा सा जाइएगा तो दाएं भी सड़क मिलेगा, यानी कि ये टी चौराहा हो गया, फिर ये टी चौराहा हो गया, यानी कि तीन तरफ से यहाँ भी रास्ता होगा, तीन तरफ से यहाँ भी होगा। तो अगर दोनों रास्ता मिलता है गैपिंग में थोड़ा दूरी पे, ठीक है, तो उसी को कहा जाता है विषम सड़क संगम। कभी बाएं दे सकता है, कभी दाएं दे सकता है, ठीक है, तो इसको हम विषम सड़क संगम कहते हैं, ठीक है। छोटी दूरी पर आपको दिया रहेगा, जिसे देखिए इसमें है, इसमें पहले दे दिया आपको कौन चीज़ दाएं, फिर दिया है बाएं, तो ये भी विषम सड़क संगम है, ठीक है, विषम सड़क संगम है, यानी कि कुछ दूरी पे आपको बाएं भी है और दाएं भी है, ठीक है, दाएं है तो बाएं भी है, इस टाइप के सड़क आपको देखने को मिलेगा। तो क्या हो जाएगा, विषम सड़क संगम। अब देखिए आइए हम लोग देखते हैं कि इसमें देखिए इसमें गोल दिया है तो समझिए कि क्या है, गोलंबर है, यानी गोल चक्कर यहाँ पे लेना है, चौराहा, ऐसा चौराहा जहाँ गोल हम टर्म ले सकते हैं, तो राउंड ही कहा जाता है कि गोल चक्कर है, गोलंबर है, क्या है, गोलंबर है। इसको ध्यान में रख के हम लोग लेना ही टर्म तो ले सकते हैं। देखिए ये देखिए दर्शाता है रक्षित समपार क्रॉसिंग, ये रेलवे क्रॉसिंग है, ठीक है, जहाँ गार्ड सुरक्षा करता है। इसको देखिए ये क्या है, जहाँ गार्ड सुरक्षा करता है, यानी गार्ड वहाँ पे रहता है, वो रेलवे, रेलवे क्रॉसिंग है, ठीक है। और ये जो दो गो देख रहे हैं आपको ये दर्शा रहा है क्या कि 200 मीटर पे आगे जो है से रेलवे क्रॉसिंग है। तीन गो रहेगा तो 300 मीटर पर रेलवे क्रॉसिंग है, 100 रहेगा तो एक गो रहेगा तो 100 मीटर के रेलवे क्रॉसिंग पे है, 500 गो रहेगा तो 500 मीटर के, अ, जो रोड पे हम जा रहे हैं 500 मीटर पे क्या है रेलवे फाटक है, यहाँ पे सावधानी पूर्वक जा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर इस टाइप के है दिया हुआ, इस टाइप के अगर बना हुआ है तो समझिए कि यहाँ पे रेलवे फाटक है और यहाँ पे गार्ड की भी व्यवस्था है। लेकिन खाली रेल के इंजन आपको मिलेगा तो समझिएगा कि वहाँ रेल फाटक है पर गार्ड की व्यवस्था नहीं है, अपने हिसाब से वहाँ पे पार करेंगे, ठीक है। देखिए ये है, ये देखिए का ये हो रेलवे फाटक है, लेकिन यहाँ पे गार्ड की व्यवस्था नहीं किया गया है। ड्राइवर स्वयं इसको जैसे सुनिश्चित करेंगे पार करने के लिए कि हम पार हो अथवा नहीं हो, रुक जाए। ये जो है से एक लाइन दिया रहा है तो 102 गो दे है तो 200 मीटर पे आगे जो है से रेलवे क्रॉसिंग है, तीन गो देगा तो तीन गो, चार गो देगा 400, पाँच गो पाँच, पाँच सौ, इस प्रकार से ये आपको दूरी को दर्शाता है, ठीक है। देखिए आगे ही जो है ये घाट या नदी का किनारा को दर्शा रहा है कि आगे जो है ये रोड जो गया यहाँ से, इसके आगे नदी घाट है, आप यहाँ देख के गाड़ी को रोक दे, इसके आगे रोड नहीं है, यहाँ क्या है नदी है, ठीक है। तो इसको देख के ध्यान में चलाए तो यही बताता है कि यह आगे घाट है या नदी के किनारा है, नदी के छोर है अंतिम।
देखिए ये दर्शाता है कि आदमी काम कर रहा है, रोड पे क्या कर रहा है, काम कर रहा है। यहाँ पे आप सावधानी पूर्वक गाड़ी को आगे निकालने के काम करिए जब भी आपको ऐसा मिलता है तब, ठीक है। देखिए ये आगे जो दर्शाता है, आ-, ये कहता है कि ये टेंशन है, यानी कि आगे खतरा है, डेंजर है, उस जोन को दिखाता है, ठीक है। हो सकता है वो एरिया में कुछ ऐसा फैक्ट्री वगैरह बम बारूद वाला बनाया जा रहा हो, वहाँ भी लगाया जा सकता है। यानी दर्शाता है कि आपको आगे खतरा है, आप यहाँ से सावधानी पूर्वक निकलिए, डेंजर जोन जिसको कहा जाता है। ये देखिए ये दर्शा रहा है कि आगे गुफा है, क्या है, गुफा है, आप सावधानी पूर्वक यहाँ जा सकते हैं। मान सकते हैं कि गुफा पाँच मीटर की ऊंचाई हो इसका, हम छः मीटर वाला गाड़ी लेके गए, छः फीट वाला गाड़ी, तो एक फीट यहाँ तो लगबे नहीं करेगा ऊपर में गुफा में, तो जब गुफा में लगेगा तो दुर्घटना होगा। तो ये चलते इस पे दर्शाया रहता है लंबाई भी कि कितना मीटर वाला ले जा सकते हैं, इसमें गाड़ी कितना फीट वाला जा सकता है, ठीक है। अगर इस टाइप के अगर गुफा क्रॉसिंग कर ले तो समझिए कि अंदर जाना मना है, उसमें नहीं जाइए, आपको दुर्घटना धैल है, ठीक है। अब हम लोग देखिए मैनुअल ट्रैफिक के बारे में जानेंगे, जो आम आदमी जिसे ट्रैफिक पुलिस जो यूज करता है। तो देखिए ये अगर एक हाथ इधर निकाल ले, एक हाथ इधर मोड़ रखा है, तो समझिए कि कहता है कि स्टार्ट वन साइड व्हीकल, यानी एक साइड गाड़ी जा सकता है स्टार्ट करके और दूसरे तरफ नहीं जा सकता है। अगर ये कहता है कि to stop vehicle coming from front, ये आगे की ओर अगर हाथ ऐसे कह लिया है तो समझिएगा कि रुकने के लिए बोल रहा है कि आगे से जो भी गाड़ी आ रहा है वह स्टॉप करिए। यहाँ देखिए कहता है कि to stop vehicle approaching from behind, अगर इस साइड अगर कह रहा है, बाएं साइड अगर हाथ दे रहा है तो समझिए कि पीछे वाला जो गाड़ी आ रहा है उसको रोकने के लिए बोलता है। और जब दाएं वाला अगर कह रहा है तो आप समझिए कि इधर वाला को रोका है, और नहीं तो ऐसे कर रहा है तो फ्रंट साइड जो सामने से आ रहा है उसको कह रहा है कि रुकिए, ठीक है। तो आप इसको देख के समझ सकते हैं। अब देखिए कहता है कि आगे वाला जो इधर हाथ किया है, कहता है कि फ्रंट से जो आ रहा है वो रुकिए, और जो बिहाइंड से जो आ रहा है गाड़ी वो भी रुकिए। ये दोनों कंडीशन में कहता है कि रुकने का ही दर्शा रहा है कि इधर जो ऐसे पीछे वाला रुकेंगे और ऐसे अगर आगे कर दिया जाए तो ये आगे वाला भी, यानी दोनों को रोकने के लिए कहता है। देखिए ये कहता है ऊपर की ओर दोनों अगर हाथ कर दे तो ये आपको कहता है कि to stop vehicle approaching in simultaneously from right and left, यानी कि दोनों साइड लेफ्ट और राइट दोनों साइड आप रुके रहिए जब तक हम सिग्नल नहीं देंगे। टू स्टार्ट व्हीकल, अगर आपको इस टाइप से अगर मोड़ ले हैं हाथ और एक तरफ रुक ले है तो लेफ्ट वाला साइड को जो मोड़ा है उस समझिए कि आपको सिग्नल रहा कि आप स्टार्ट करके गाड़ी को जल्दी से यहाँ से जा सकते हैं।
तो जिस टाइप को आपको मोड़ देगा इसे हाथ है तो समझिए कि वो आपको स्टार्ट करने के लिए बोल रहा है, गाड़ी को स्टार्ट करके जा सकते हैं, ठीक है। तो लेफ्ट साइड यानी लेफ्ट मोड़ेगा तो लेफ्ट वाला जाएगा, राइट मोड़ेगा तो राइट वाला जाएगा। और जब गाड़ी आप हाथ सीधा कर ले तो समझिए कि वो रुकने के लिए बोलता है, ठीक है। अभी देखिए दोनों हाथ इस टाइप से अगर मोड़ेगा तो ये आपको कहता क्या है कि यहाँ पे जब तक साइन चेंज नहीं होगा, यानी कि जो सिग्नल है चेंज नहीं होगा, तब तक वेट करते रहिए। जब चेंज होगा तो उसके अकॉर्डिंग आप वहाँ से गाड़ी आगे निकाल सकते हैं, से कहता है। देखिए टू स्टार्ट वन साइड, ये वन साइड कहता है कि स्टार्ट करिए। To start vehicle in T point, यानी टी पॉइंट पे गाड़ी स्टार्ट करने को कहता है कि यहाँ से ऐसे जाइए, इधर मुड़ जाइए, ठीक है। टी यहाँ से स्टार्ट करके निकलिए, टी वाले इधर से इधर वाला निकलिए, तो टी साइड में कहता है इधर से इधर वाला निकल सकता है, इधर से इधर निकल सकता है, लेकिन ई आर पार क्रॉस नहीं कर सकता है, से दर्शा रहा है ये कि टी पे आप मुड़ सकते हैं। अब ये देखिए दोनों साइड ऐसे हाथ अगर कर दे to give V I P salute, किसी को जो इसे आता है ना कोई गाड़ी अधिकारी हो तो सलूट दिया जाता है, तो आपको सलूट दर्शा रहा है। To manage vehicle T point, ये वो टी पॉइंट को मैनेज कर रहा है। तो ये था मैनुअल यानी जो पुलिस ट्रैफिक होता है उसके बारे में। अब हम लोग देखेंगे तीसरा नंबर इंफॉर्मेशन साइन, जिसे सूचना चिन्ह हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? सूचना चिन्ह कहते हैं। ये सूचना देता है आपको कि आप इस टाइप से करिए। तो इसमें आप देखे होंगे कि ये जो रोड है इसके इस साइड और इस साइड दोनों साइड आपको सारा चीज़ दर्शाएगा। यहाँ पे यहाँ पे लगा रहेगा बोर्ड, दर्शाएगा कि आगे पेट्रोल पंप है तो रेस्टोरेंट है, ठीक है, कुछ भी दर्शा सकता है। तो रोड के दोनों साइड में आपको हो सकता है, तो आप इसे देख कर चलें। चलिए देखिए ये सारा चीज़ ऐसे वही है। अब हम लोग बढ़ जाते हैं एक एक करके। देखिए देखिए ये क्या कहता है कि अग्रिम मार्गदर्शक गंतव्य चिन्ह, यह जैसे अग्रिम माने आने वाला जो मार्गदर्शक है रोड है उस पे गंतव्य बिंदु को दर्शाता है कि ई रोड आपको फरीदाबाद गया तो ये दिल्ली गया, ये कोलकाता गया, ये गया गया तो ये पटना गया, तो ये मुजफ्फरपुर जाने वाला है। तो आप इधर से आ रहे हैं तो मैंने आगे ये समझा रहा है कि यहाँ से तीन रास्ता निकल रहा, आप किधर जाना चाहते हैं, यानी अग्रिम मार्गदर्शक गंतव्य बिंदु को यह दर्शाता है, ठीक है। आगे हम बढ़ जाते हैं। ये देखिए गुलंबर जो देखे होंगे ना, गुलंबर तो चौराहा पे चारों दने से रास्ता रहता है, कभी पांचों दने से रास्ता रहता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से इस टाइप के रास्ता निकला रहेगा तो बताएगा कि ये जाएगा गर्दनिया बाग, तो ये डेल्हा जाएगा, तो ये जाएगा कंकड़ बाग, तो ये आपको जाएगा मीठापुर, तो ये रेलवे स्टेशन जाएगा, रहता है ना इस टाइप से। तो ये आपको दर्शा रहा है का कि गोलकर चौराहा है गोलकर चौराहा और चौराहा पे जो अग्रिम गंतव्य जो रास्ता है उसको बिंदु को दर्शा रहा है कि चौराहा से आप पांच टर्म ले सकते हैं, यानी कि यहाँ रेलवे स्टेशन जाना है तो इससे निकलिए, <coughs> मीठापुर जाना है तो इससे निकलिए, कंकड़बाग जाना है तो इससे निकलिए, ठीक है। तो ये आपको दर्शा रहा है कि आगे जो अग्रिम स्थान पे जहाँ है उस बिंदु को दर्शा रहा है, चिन्ह को दर्शा रहा है कि चौराहा पे इतने सारे रोड निकला है। अब देखिए ये भी अग्रिम मार्गदर्शन गंतव्य को दर्शाता है, ये दूरी सहित को दर्शाता है कि इस साइड जाइएगा ना तो पचासी किलोमीटर है कोलकाता, इधर जाइएगा ना तो ये पटना से 120 किलोमीटर है, से दर्शा रहा है। तो ये अग्रिम मार्गदर्शक गंतव्य चिन्ह को दर्शाता है, यह दूरी के साथ दर्शाता है जब भी आपको इस टाइप के फिगर मिलेगा तो, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। देखिए ये भी दिशा यानी डायरेक्शन साइन को दर्शा रहा है कि फरीदाबाद जा रहा है तो इस साइड में है, किस साइड में है, इस साइड में आप जा सकते हैं, यहाँ से से दर्शाता है। यह स्थान और दूरी दोनों को दर्शाने का काम करता है कि यहाँ तीन किलोमीटर पे फरीदाबाद है, वहाँ जाइए, यहाँ पटना चार किलोमीटर है जाइए, जहानाबाद छः किलोमीटर है जाइए। तो ये चीज़ को आपको दर्शा रहा है, नहीं डायरेक्शन साइन को आपको दर्शा रहा है, ठीक है। आगे देखिए कहता है क्या कि प्रमाणित चिन्ह है, ये प्रमाणित करता है कि बहादुरपुर अब जो दिशा में हम जा रहे हैं, ठीक है, अग्रसर हैं, और ड्राइवर को अवगत कराता है कि आने वाला पाँच किलोमीटर पे अब फरीदाबाद है। वह प्रमाणित करता है कि अब पाँच किलोमीटर जैसे ही हम जाएंगे तो फरीदाबाद आ गया, जैसे ही हम पाँच किलोमीटर जाएंगे तो पटना आएगा, ठीक है। तो ये आपको दूरी को अथी ड्राइवर को संतुष्ट करता है और सख्त करता है कि ये पाँच किलोमीटर पे आप पटना पहुंच रहे हैं, ठीक है। तो यह रास्ता में इसको यूज किया जाता है, ठीक है, जिस रास्ता में हम जा रहे हैं उसको में। आगे बढ़ जाएंगे, देखिए ये आपको जो चिन्ह मिलेगा ये बताएगा स्थान पहचान चिन्ह, स्थान को यानी कि जगह को बताएगा कि कौन सा जगह है। तो ये बता रहा है कि यहाँ दिल्ली है, ठीक है, क्या है, दिल्ली है। यह बताता है क्या कि जिस क्षेत्र में हम गाड़ी चला रहे हैं, सीमा शुरू हुआ है, जिस क्षेत्र में हम जा रहे हैं उस क्षेत्र में कहता है कि क्या है, दिल्ली है। अगर हम पटना में जा रहे हैं राजेंद्र नगर से तो वो बताएगा कि पटना जगह है, क्या है, पटना जगह है, ठीक है। जैसे हाईवे पे एन एच टू है, यहाँ से हम लोग क्रॉस करते हैं तो औरंगाबाद शहर है एन एच टू पे ही, तो यहाँ दर्शाएगा कि ये औरंगाबाद है, यहाँ पे स्थान दर्शा रहा है कि यह औरंगाबाद जगह है, तो यह स्थान को आपको बताएगा। ये देखिए ये बता रहा है कि पेट्रोल पंप है, आगे जा रहे हैं तो उस पर क्या है, पेट्रोल पंप क्या है, कोई भी फिगर देगा तो वही आपको उस चीज़ को दर्शाता है।
देखिए खाली बस इसको ध्यान में रखना है कि इस फिगर में होता है बस। देखिए अब बेस्ट यहाँ रेस्ट भी है और प्लस चिन्ह है तो यही प्राथमिक केंद्र होता है, प्लस खाली रहेगा था, लेकिन यहाँ बेड भी दिया तो ये सीधे समझिए कि हॉस्पिटल है, अस्पताल है, ठीक है। प्राथमिक केंद्र भी होगा और रेस्ट भी करेगा जो आदमी सुरक्षित नहीं है, ठीक है। तो ये अस्पताल को दर्शाता है। अब देखिए ये है प्लस खाली, तो समझिए कि प्राथमिक उपचार केंद्र है। प्राथमिक उपचार केंद्र मतलब कि जहाँ पे हम गाड़ी से जा रहे हैं, कोई इसी तरह की बात हो गई, एक्सीडेंट हो गया, तो वहाँ पे जो पहली बार ट्रीटमेंट किया जाता है उसी को कहा जाता है प्राथमिक उपचार केंद्र, ठीक है। तो ये उपचार केंद्र है, यहाँ पे आप ट्रीटमेंट करा सकते हैं। ये देखिए दर्शाता है क्या कि अगर चम्मच है खाली तो यहाँ 500 मीटर दिले है, तो समझिए कि दर्शा रहा है कि 500 मीटर पे आगे जो है वो भोजन स्थान है, भोजनालय है, वहाँ पे आप भोजन कर सकते हैं, ठीक है। जब चाय सॉरी चम्मच और को दर्शाएगा तब क्रॉसिंग करके, और जितना मीटर दर्शाएगा उतना मीटर पे आप क्या है, ये भोजन स्थान है, यहाँ पे भोजन कर सकते हैं। देखिए अगला जो है ये कप प्लेट दिखाएगा, तो समझिए कि यहाँ पे अल्पाहार ले सकते हैं, यानी जलपान कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ क्या कर सकते हैं, आगे जो है से जलपान है, इस पर भी दे सकता है कि 200 मीटर पे है, 300 मीटर पे है, ठीक है। तो यहाँ जलपान यानी अल्प जलपान कर सकते हैं, अल्पाहार यानी कि चाय नाश्ता पानी सब यहाँ पे आपको मिलेगा। आगे जो है, आगे आपको दर्शाता है का कि यह जैसे विश्राम, विश्राम स्थल है, यहाँ पे आप आराम कर सकते हैं। देखिए अगला जो पोजीशन है बताता है कि आगे सड़क बंद है, आगे यहाँ से जा रहे हैं तो क्या है, सड़क बंद है, इधर देख रहे हैं तो क्या है, सड़क बंद है, यानी कि आपको दाएँ साइड बाएँ साइड आगे तीनों दे सकता है। तो ये रेड जब भी दिखे तो समझिए कि यह सड़क बंद है। ये देखिए यहाँ पे बस को दर्शा रहा है तो समझिए कि यहाँ बस स्टॉप है। यहाँ पे और कुछ दिखाएगा तो रेलवे स्टेशन है, रेलवे क्रॉसिंग है। देखिए इस टाइप में आपको दिखाएगा तो क्या है, ये, ये रेलवे स्टेशन को दर्शाएगा, जबकि वही वहाँ पे देख रहे हैं तो अगर त्रिभुज के आकार में बना रहेगा इस टाइप में तो ये समझिए रेलवे क्रॉसिंग है, ठीक है। आगे जो है से ये क्या है, सार्वजनिक टेलीफोन है और इसे उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सार्वजनिक स्थान को सार्वजनिक टेलीफोन को दर्शा रहा है। किसी प्रकार की दुर्घटना होता है तो टेलीफोनिक कर सकते हैं और इतना दूरी दर्शाएगा कि एक किलोमीटर पे है, 500 मीटर पे है। आगे देखिए ये चीज़ को दर्शा रहा है कि आगे क्या है, सुरंग है, आगे सुरंग है।
ठीक है, तो यहाँ पे आप सुरक्षित जाइए। हो सकता है सुरंग पाँच फीट के हो, छः फीट के गाड़ी हो तो एक्सीडेंट हो सकता है। ठीक है, तो इसको देख के हम लोग आगे बढ़ेंगे। ये देखिए कहता है कि ये पैदल पथ सब वे है, यानी कि यहाँ जो अंडरग्राउंड से भी दे सकता है, ऊपर से भी दे सकता है। तो ये दर्शा रहा है कि पैदल पथ यात्री है, यहाँ पे जो रोड बनाया गया है इसका ऊपर ऊपर हो सकता है, नीचे नीचे हो सकता है। तो यह पैदल यानी कि पैदल जो है से पथ को दर्शाता है, ये सबवे है, तो इसे आप ध्यान से प्रयोग करें अंडरपास को। देखिए अभी कहता है कि पी लिखल है और दोनों साइड अगर है तो देखा रहा है क्या कि दोनों दिशा में गाड़ी खड़ी करने की जगह है, नहीं बोथ साइड में पार्क है। आगे दर्शा रहा है, देखिए पी दिया है, वहाँ साइकिल दिया है, यानी साइकिल का पार्क है। देखिए पी दिया है, मोटरसाइकिल दिया है, रिक्शा दिया है, जो भी दिया है सब जैसे ही पार्किंग को दर्शा रहा है। यहाँ देखिए यहाँ मोटरसाइकिल दिया है तो पार्किंग मोटरसाइकिल, यहाँ कार है तो कार जो है से, यहाँ पी देखिए ऑटो रिक्शा है तो ऑटो रिक्शा यहाँ पे पड़ा है। तो ये था पूरा हमने ट्रैफिक सिग्नल से जितना बीस क्वेश्चन जो आता है उसको हमने करने का काम किया है। पूरे के पूरे यहाँ से बीस नंबर आएगा, इससे ज़्यादा नहीं है, क्योंकि यह डीटीओ ऑफिस से लिया गया है, जो डीटीओ ऑफिस में रहता है और यही जो है से इंटरव्यू में इसी को पूछा जाता है। तो जितने सारे ट्रैफिक सिग्नल था जो एकदम अनिवार्य है, इससे ज़्यादा आने की संभावना नहीं है, उसको मैंने हम करवाया है। तो ये master video है, जितना अधिक संख्या में इसे देखिए और बार बार देखें। और इसका अगर पीडीएफ पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए और वहाँ से आप पीडीएफ पा सकते हैं। और टी ऑप्टिकल का क्लास ऑनलाइन चलेगा आपको एक दिन, तो आप ज़रूर शामिल होइएगा उसमें। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ।